Hi and welcome back to my YouTube channel. तो अपनी लास्ट वीडियो में हमने चैप्टर फोर को स्टार्ट करा था, जहां पर हमने 4.1 एंड 4.2 कम्प्लीटली कवर किया था। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 4.3 determining the interest rate part two. तो पार्ट वन हमने पढ़ा था 4.2 में, जिसमें हम लेकर चल रहे थे कि इकोनॉमी के अंदर जिसको हम मनी बोल रहे हैं वो सिर्फ करेंसी ही है। करेंसी ही है का क्या मतलब है कि जो लोग अपने पास मनी को, कैश को होल्ड कर कर रख रहे हैं वो करेंसी के फॉर्म में, मतलब वो अपने पास होल्ड करके रख रहे हैं, अपने घर में होल्ड करके रख रहे हैं। अब 4.3 में हम क्या करते हैं, हम यहाँ पर बैंक का भी रोल ले आते हैं कि अब यहाँ पर जो लोग हैं जो मनी को, जो कैश को होल्ड करके रख रहे हैं वो अपने घर में भी होल्ड करके रख रहे हैं और वो बैंक में भी होल्ड करके रख रहे हैं, जिसको हम बोलते हैं चेकेबल डिपॉजिट्स। तो 4.2 में हमने जब मनी पढ़ा था तो उसमें हम लेकर चल रहे थे मनी इकोनॉमी के अंदर सिर्फ करेंसी ही है, मतलब जो लोग अपने पास अपने घर में मनी को होल्ड करके रखते हैं, कैश को रखते हैं, उसको हम मनी बोल रहे थे। और वहाँ पर हम लेकर चल रहे थे कि कोई बैंक का रोल नहीं है, कोई भी इंडिविजुअल बैंक में अपनी मनी को होल्ड नहीं करता। बट अब हम यहाँ पर लेकर चल रहे हैं कि अब इकोनॉमी के अंदर बैंक का रोल भी है और जो लोग मनी को होल्ड कर रहे हैं, कैश को होल्ड कर रहे हैं, वो अब in the form of currency, मतलब अपने घर में जो अपने पास रख रहे हैं वो है, और in the form of chequeable deposit जो अपने बैंक अकाउंट में वो कैश को होल्ड करके रख रहे हैं वो है। तो यहाँ पर दो तरीके के जो है मनी को लोग होल्ड कर रहे हैं, करेंसी की फॉर्म में और चेकेबल डिपॉजिट की फॉर्म में, एक अपने घर में और एक अपने बैंक अकाउंट में, और दोनों ही मनी को किस चीज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, ट्रांजैक्शन पर्पस के लिए। अब हम बैंक की बात कर रहे हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले हम समझते हैं कि बैंक होता क्या है, या फिर हम बात करते हैं कि बैंक इकोनॉमी के अंदर क्या करता है, उसका रोल क्या होता है, किस तरीके की एक्टिविटी जो हमारा बैंक है वो परफॉर्म करता है। तो बैंक की एक्टिविटी को समझने के लिए सबसे पहले हम बात करते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएट की, क्योंकि जो बैंक है वो एक तरीके का फाइनेंशियल इंटरमीडिएट ही है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट होते हैं वो क्या करते हैं बेसिकली इकोनॉमी के अंदर, उनका क्या रोल होता है इकोनॉमी के अंदर। तो अगर हम बात करते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएट की, तो सिंपली जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट हैं वो क्या करते हैं, वो लैंडिंग सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं। यहाँ पर जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स हैं वो क्या करते हैं, वो लैंडिंग सर्विसेज को प्रोवाइड करते हैं इकोनॉमी के अंदर। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं लैंडिंग सर्विसेज की कि लैंडिंग सर्विसेज किस तरीके से फाइनेंशियल इंटरमीडिएट प्रोवाइड करता है, तो इसको हम सिंपल लैंग्वेज में समझ सकते हैं कि देखो जो हमारी इकोनॉमी के अंदर इंडिविजुअल्स होते हैं या फिर जो फर्म्स होती हैं वो क्या करती हैं, वो कुछ फंड्स हमारे फाइनेंशियल इंटरमीडिएट या फिर कुछ मनी जो है फाइनेंशियल इंटरमीडिएट को भी देती है, और जो फाइनेंशियल इंटरमीडिएट है वो जो भी फंड रिसीव कर रहे हैं, जो भी मनी रिसीव कर रहे हैं इंडिविजुअल एंड फर्म से, उसके बदले में वो उन्हें कुछ ना कुछ जो चीज़ें हैं प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि अगर हम इंश्योरेंस कंपनी में पैसे डालते हैं तो वो हमें इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है वेरियस चीज़ों का। ऐसे ही म्यूचुअल में फंड्स डाल सकते हैं हम, पेंशन फंड्स डाल सकते हैं, क्रेडिट यूनियंस में डाल सकते हैं, उसमें हमें इंटरेस्ट मिलता है। तो यहाँ पर इस तरीके से क्या होता है बेसिकली कि हमारे जो इंडिविजुअल्स और फर्म्स होते हैं वो फंड्स प्रोवाइड करते हैं, वो मनी प्रोवाइड करते हैं फाइनेंशियल इंटरमीडिएट को। तो बेसिकली फाइनेंशियल इंटरमीडिएट रिसीव करता है फंड्स और मनी को फ्रॉम इंडिविजुअल्स एंड फर्म्स। अब जो ये फंड रिसीव कर रहे हैं और जो ये मनी रिसीव कर रहे हैं उसका फाइनेंशियल इंटरमीडिएट क्या करते हैं उसकी बात करते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे फाइनेंशियल इंटरमीडिएट्स हैं वो इस फंड का, वो इस मनी का कैसे यूज़ करते हैं, वो दो पर्पसेस के लिए उसे यूज़ कर सकते हैं। तो पहला पर्पस है कि वो उससे क्या करें, फाइनेंशियल एसेट्स को बाय कर लें। दूसरा वो क्या करते हैं, वो जो भी फंड और मनी रिसीव करते हैं उन फंड और मनी को वो लेंड करते हैं दूसरे इंडिविजुअल एंड फर्म्स को in the form of loan. वो उन्हें लोन प्रोवाइड करते हैं, उन्हें फाइनेंशियली हेल्प करते हैं। तो यहाँ पर दूसरा पर्पस क्या होता है उनका, to provide loan to other individuals and firms. Now अब हमारा जो ये बैंक है, ये हमारी जो बैंक की बात हम कर रहे हैं, बैंक भी एक तरीके से फाइनेंशियल इंटरमीडिएट की तरह ही रोल प्ले करता है, क्योंकि ये भी फंड और मनी को रिसीव करता है इंडिविजुअल से और उसी फंड से वो क्या करते हैं, फाइनेंशियल एसेट्स को बाय करते हैं और वो लोन प्रोवाइड करते हैं अदर इंडिविजुअल्स एंड फर्म्स को। तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि हमारे जो बैंक्स हैं वो एक तरीके से फाइनेंशियल इंटरमीडिएट ही है। बट एक और कौन सी ऐसी चीज़ है जो बैंक्स को फाइनेंशियल इंटरमीडिएट से थोड़ा सा अलग बनाती है, वो क्या है कि बैंक्स जो हैं वो क्या करते हैं, उसमें जो भी हम फंड्स डालते हैं, जो भी हम मनी डिपॉजिट कराते हैं, उससे हम ट्रांजैक्शन पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, उससे हम पेमेंट भी कर सकते हैं। दूसरी चीज़ क्या अलग है कि यहाँ पर अब जो भी फंड्स और मनी वो रिसीव करते हैं उनको वो एसेट को ख़रीदने में और लोन को प्रोवाइड करने में तो यूज़ करते ही हैं, प्लस उसके साथ साथ उनको क्या करना पड़ता है, रिजर्व मेंटेन करना पड़ता है आरबीआई के साथ, मतलब सेंट्रल बैंक के साथ। तो यहाँ पर पहले तो कि उसकी मनी को हम ट्रांजैक्शन पर्पस के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, दूसरा है कि उनको रिजर्व मेंटेन करके रखना पड़ता है आरबीआई के साथ। तो यहाँ पर अगर हम बात करें फंड्स की, तो फंड्स जो हैं वो किस तरीके से यूज़ हो रहे हैं। पहला है कि हम फाइनेंशियल एसेट्स को बाय करते हैं, दूसरा है कि हम लोन प्रोवाइड करते हैं। अब तीसरा जो है, जो बैंक परफॉर्म करता है वो ये है कि जो भी फंड्स वो रिसीव कर रहा है, जो भी मनी वो रिसीव कर रहा है इंडिविजुअल से एंड फर्म से, उनको वो फाइनेंशियल एसेट्स के साथ साथ और लोन के साथ साथ यूज़ करता है रिजर्व्स में। कुछ प्रपोर्शन फंड्स का वो एज अ रिजर्व मेंटेन करके रखता है, जो कि डिसाइड करता है कौन, अगेन सेंट्रल बैंक। अब हम बात करेंगे कि जो रिजर्व्स है वो क्यों मेंटेन करके रखने पड़ते हैं, उसके रीज़न क्या है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट रीज़न है वो क्या है, बेसिकली क्या होता है कि देखो जो बैंक्स है, यहाँ पर ये बैंक है एक, है ना, तो यहाँ पे जो ये बैंक है, अब क्या होता है कि बैंक में तुमने कुछ ना कुछ डिपॉजिट कराया है ना, तो बैंक के पास ये मनी आ गई, फंड आ गया। अब बैंक क्या कर रहा है, इससे एसेट परचेज कर रहा है, है ना। यहाँ पे इसने बैंक ने एसेट्स परचेज कर दिए और बाकी फंड से लोन प्रोवाइड कर दिए। तो यहाँ पे एसेट परचेज कर दिए तो ऑब्वियसली परचेज करें तो यहाँ पे मनी का आउटफ्लो हो गया बैंक से एक बार, है ना। और अगर वो लोन प्रोवाइड कर रहा है दूसरे इंडिविजुअल को तो अगेन जो मनी का आउटफ्लो हो गया दोबारे से। अब जब सारी ही जो मनी हमारे बैंक्स हैं, जो यहाँ पे सारी ही मनी जो भी डिपॉजिट करा है हमने बैंक को मनी दी है, वो सारी ही मनी बैंक से बाहर चली जाएगी एसेट परचेज करने के चक्कर में और लोन करने के चक्कर में। तो जो हम इंडिविजुअल हैं, हम जो इंडिविजुअल हैं, अगर हम बैंक में वापस से विड्रॉ कराने के लिए जाएंगे, अपनी मनी को निकालने के लिए जाएंगे, किसी भी पर्पस के लिए हमें चाहिए, लाइक जैसे हमारे बैंक अकाउंट में बहुत सारे पैसे हैं, उसमें से हमें किसी पैसों की नीड हो गई, कुछ पैसे हमें उसमें से निकालने हैं, तो हम जब बैंक के पास निकालने के लिए जाएंगे तो बैंक को हमारे पास देने के लिए भी तो कुछ ना कुछ होना चाहिए। तो उसके लिए जो बैंक है वो क्या करते हैं, वो कुछ प्रपोर्शन अपने सारे फंड्स का रिजर्व में भी डालते हैं। तो यहाँ पर हमारा बैंक को एक और एक्टिविटी परफॉर्म करनी पड़ती है कि अब वो इन डिपॉजिट में से क्या करते हैं, कुछ प्रपोर्शन रिजर्व भी रखते हैं। देखो सारे ही इंडिविजुअल एक दिन तो बैंक के अंदर से पैसे निकालने के लिए नहीं आते हैं, कुछ ही इंडिविजुअल्स आते हैं, बट कुछ ही इंडिविजुअल्स को भी तो पैसे देने के लिए हमारे पास होने चाहिए। तो बैंक क्या करता है, वो कुछ प्रपोर्शन रिजर्व रखता है कि अगर कोई हमारा इंडिविजुअल जिसने हमें पैसे दिए हैं, जिसने जिससे हमने रिसीव करा है फंड और मनी, अगर वो हमको कल को विड्रॉ कराने के लिए आ जाए तो हमारे बैंक के अंदर भी कुछ प्रपोर्शन होना चाहिए कि हम उन्हें वापस से पैसे दे पाएँ। तो यहाँ पर हमें कुछ प्रपोर्शन रिजर्व का रखना पड़ता है। अच्छा, सारी मनी क्यों नहीं रखनी होती? क्योंकि हम लेकर चलते हैं और ऐसा होता भी नहीं है कि जितने भी इंडिविजुअल ने बैंक के अंदर पैसे डिपॉजिट करे हैं वो एक ही दिन पैसे लेने आ जाए। सारे ही इंडिविजुअल एक ही दिन अपने सारी कैश को लेने नहीं आते हैं। तो हम ऐसे सारी कैश को बैंक के अंदर नहीं रखते हैं, हम उन्हें वेरियस पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं। बट यस, उसमें से कुछ प्रपोर्शन हमें रिजर्व रखना पड़ता है क्योंकि कुछ इंडिविजुअल्स कभी कभार विड्रॉ कराने के लिए भी मनी को आते हैं अपनी बैंक के अंदर। तो यहाँ पर फर्स्ट रीज़न ये है। दूसरे रीज़न की अगर हम बात करें।
दूसरे रीज़न में हम बात करते हैं मोर देन वन बैंक की, क्योंकि हमारी इकोनॉमी के अंदर एक बैंक नहीं होता है, बहुत सारे बैंक्स होते हैं। तो अब हम लेकर चल रहे हैं कि इकोनॉमी के अंदर लेट सपोज दो बैंक हैं, है ना। और इसका रीज़न क्या है, ऐसा हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि हमारी इकोनॉमी के अंदर पहला रीज़न कि एक से ज़्यादा बैंक होते हैं, दूसरा कि जितने भी इंडिविजुअल्स होते हैं उन सब का जो बैंक अकाउंट होता है वो सेम बैंक में नहीं होता है। सारे ही इंडिविजुअल एक बैंक के अंदर अपना अकाउंट ओपन नहीं कराते हैं, सब अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से डिफरेंट डिफरेंट बैंक में अपना बैंक अकाउंट ओपन कराते हैं। हो सकता है एक इंडिविजुअल का किसी और बैंक में अकाउंट हो, हो सकता है दूसरे इंडिविजुअल का किसी और बैंक में अकाउंट हो। तो हम लेकर चल रहे हैं कि इकोनॉमी के अंदर अब दो बैंक्स हैं। तो पहले बैंक को हम ले लेते हैं वो है S B I, State Bank of India. दूसरे बैंक को हम ले लेते हैं कि वो है कोटक बैंक। अब यहाँ पर हमने दो बैंक लिए, हम दो इंडिविजुअल ले लेते हैं। हमारे फर्स्ट इंडिविजुअल का बैंक अकाउंट एसबीआई में है, दूसरे इंडिविजुअल का जो बैंक अकाउंट है वो कोटक में है। अब अगर हम लेकर चलें कि हमारे अगर फर्स्ट इंडिविजुअल को पेमेंट करनी है दूसरे इंडिविजुअल को, यहाँ पर फर्स्ट इंडिविजुअल को अगर पेमेंट करनी है दूसरे इंडिविजुअल को, वो भी थ्रू बैंक। पहला तो है कि थ्रू कैश दे दे, मतलब कि जो उसके पास करेंसी घर में पड़ी है उसमें से कुछ पैसे निकाल के इसे पे कर दे। दूसरा क्या है, चेकेबल डिपॉजिट की तरह पे कर दे कि भाई जो बैंक में उसके पास पैसे हैं उसको हम ट्रांजैक्शन पर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, तो उससे पेमेंट कर दे। तो यहाँ पर अगर हमारी फर्स्ट इंडिविजुअल को पेमेंट करनी है सेकेंड इंडिविजुअल को, तो वो क्या करेगा, वो एक चेक साइन कर देगा, उस पर जो भी अमाउंट उसे पे करना है वो लिख देगा, अपना साइन कर देगा, और वो एक क्या है अपने बैंक का चेक साइन कर देगा। उस बैंक के चेक साइन को वो इसे पकड़ा देगा। यहाँ पर अपना जो चेक है जो उसने साइन करके दिया, जिसमें उसने सारा अमाउंट लिख दिया पेमेंट का, वो उसे यहाँ पर पकड़ा देगा इस चेक को। अब हमारा जो दूसरा इंडिविजुअल है वो उस चेक का क्या करेगा, वो उस चेक को अपने बैंक में डिपॉजिट करा देगा। अब यहाँ पर हमारे जो इंडिविजुअल्स हैं उनका रोल ख़त्म, उन्हें पेमेंट करनी थी, उन्होंने चेक साइन करके अपने दूसरे इंडिविजुअल को पकड़ा दिया, दूसरे इंडिविजुअल ने उसे अपने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा दिया। यहाँ पर इंडिविजुअल्स का रोल ख़त्म। अब अगर हम बैंक की बात करें, बैंक कैसे डील करता है इससे, अगेन अगर हम बैंक की बात करें तो बैंक अपने फंड्स को, अपनी मनी को किस तरीके से यूज़ करता है, फाइनेंशियल एसेट्स खरीदने में लगा देता है और लोन प्रोवाइड करने में लगा देता है। तो यहाँ पर अगर ये सिर्फ दो ही एक्टिविटीज़ करेगा तो इसके खुद के पास बैंक के अंदर तो पैसे ही नहीं होंगे। तो यहाँ पे अगेन इनको क्या करना पड़ता है, इनको कुछ अमाउंट जो है रिजर्व मेंटेन करना पड़ता है। यहाँ पर कुछ अमाउंट जो है इन्हें एज अ रिजर्व मेंटेन करके रखना पड़ता है। तो अगर हमारे फर्स्ट इंडिविजुअल को पेमेंट करनी है सेकेंड इंडिविजुअल को, तो इसने तो चेक साइन करके दे दिया और सेकंड इंडिविजुअल ने भी वो अपने बैंक अकाउंट में डिपॉजिट करा दिया, इनका तो रोल ख़त्म हो गया। बट यहाँ पर अब हमारे एसबीआई को कुछ पेमेंट करनी पड़ेगी कोटक को, इसके लिए भी अगेन तुम्हारे पास क्या होना चाहिए, रिजर्व होना चाहिए। कुछ भी पेमेंट करने के लिए तुम्हारे पास क्या होना चाहिए, रिजर्व होना चाहिए। तो ये हमारा सेकेंड रीज़न है कि जो बैंक्स हैं वो एक दूसरे पर कुछ ना कुछ अमाउंट जो है मनी का ओन करते हैं, तो उसके लिए भी अगेन बैंक्स को जो है रिजर्व मेंटेन करके रखना पड़ता है।
फिर अगर हम बात करें अपने थर्ड रीज़न की, थर्ड रीज़न हमारा बात करता है कि अगर हमें फर्स्ट टू रीज़न में भी अगर रिज़र्व की रिक्वायरमेंट ना हो तो थर्ड रीज़न बोलता है कि फिर भी हमें कुछ ना कुछ अपने फंड्स का, अपनी मनी का जो भी हम रिसीव कर रहे हैं उसका कुछ प्रपोर्शन हमें फिर भी रिज़र्व जो है एज अ मेंटेन करके रखना पड़ता है, जो कि सेंट्रल बैंक हमारा डिसाइड करता है। सेंट्रल बैंक डिसाइड करता है कि कितना पोर्शन हमें अपनी मनी का, फंड का कितना पोर्शन, कितनी परसेंटेज जो है रिज़र्व में रखनी है। अगर हमें टेन परसेंट रिज़र्व मेंटेन करना है जो भी हम मनी रिसीव कर रहे हैं, तो बाकी नाइन्टी हम अपने दूसरे पर्पस में यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो वो टेन परसेंट है वो हमें कंपलसरी अपने रिज़र्व में मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अच्छा, अगर हम बात करते हैं कि हमारे फर्स्ट टू रीज़न में रिक्वायरमेंट कैसे नहीं हो सकती रिज़र्व की, तो उसे एक बार समझ लेते हैं। तो बैंक बना देते हैं सबसे पहले। अब अगर हम अपने फर्स्ट रीज़न की बात करें तो फर्स्ट रीज़न बात करता है कि अगर इंडिविजुअल्स अपने अकाउंट से पैसे निकालने आ जाए, विड्रॉ करने आ जाए मनी, तो उसके लिए बैंक को कुछ ना कुछ रिजर्व रखना चाहिए, अपने पास जो है कैश होनी चाहिए निकालने जो आ रहा है उसको देने के लिए। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि इसमें किस तरीके से रिजर्व रिक्वायरमेंट नहीं हो सकती, तो वो क्या होता है कि अब देखो कोई इंडिविजुअल पैसे निकालने आ रहा है, एक दिन कोई इंडिविजुअल पैसे निकालने आ रहा है, तो कुछ ऐसे भी इंडिविजुअल्स होंगे जो उसी दिन डिपॉजिट करने आ रहे हो पैसे, कुछ डिपॉजिट करने आ रहे हो अपने अकाउंट में और एड ऑन पैसे डालने आ रहे हो। तो यहाँ पर अब क्या होता है कि ये जो विड्रॉ करने आ रहा है और जो ये डिपॉजिट करने आ रहा है, इसका जो रेशियो है वो डिफ़र कर सकता है। हो सकता है कि हमारे डिपॉजिट किसी दिन ज़्यादा आ गए हों और जिन्होंने विड्रॉ करा है वो कम हो। हो सकता है किसी दिन विड्रॉ कराने ज़्यादा आ गए हों, लोग पैसे निकालने ज़्यादा आ गए हों जितना लोगों ने डिपॉजिट कराने आए हैं। तो यहाँ पे जिस दिन विड्रॉ कराने ज़्यादा आ गए उस दिन तो हमें अपने रिजर्व से भाई पैसे देने पड़ेंगे, बट जिस दिन डिपॉजिट ज़्यादा आ रहे हैं तो उस दिन हमें अपनी रिजर्व की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो पहला रीज़न ये हो गया। दूसरे रीज़न में हमें किस तरीके से रिक्वायरमेंट नहीं है रिजर्व की, तो उसे भी देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पर अगर हमें सेकंड रीज़न पता होगा तो उसमें हम क्या देख रहे थे कि जो फर्स्ट बैंक है उसे दूसरे बैंक को पैसे देने थे, है ना। लेकिन ऐसा तो नहीं होगा कि सिर्फ यही एक इकोनॉमी में जो है ट्रांजैक्शन हो रही है, हो सकता है इस बैंक को ऐसे भी पैसे देने हो, है ना, क्योंकि इस बैंक के और भी तो जो मेंबर्स हैं हो सकता है उन्होंने चेक साइन करके दिया हो उन इंडिविजुअल्स को जिसका बैंक अकाउंट इस बैंक में है, है ना। कुछ भी हो सकता है क्योंकि इकोनॉमी के अंदर सिर्फ दो ही इंडिविजुअल्स नहीं है। तो यहाँ पे हो सकता है कि इस बैंक को भी कुछ अमाउंट इस वाले बैंक को पे करना हो, है ना। सेम की हो सकता है कि इसको किसी और बैंक को पे करना हो, क्योंकि इकोनॉमी के अंदर अगेन दो बैंक तो है नहीं। हो सकता है कि दूसरे बैंक से कहीं और से इसके पास पैसे आ रहे हो, क्योंकि अगेन वही कि चेक किसी ने डिपॉजिट करा दिया एंड ऑल। तो यहाँ पर अगेन जो हमारा प्लस माइनस है, जो हम रिसीव कर रहे हैं और जो हम पे कर रहे हैं, वो डिफ़र कर सकता है। अगर जो हमें पे करना है वो ज़्यादा है तो हम अपने रिज़र्व को यूज़ करते हैं, लेकिन जो हमें मिल रहा है वो ज़्यादा है तो उस टाइम पे हमें अपने रिज़र्व की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो कभी-कभी हमें अपने रिज़र्व की रिक्वायरमेंट नहीं होती, कभी-कभी होती है, बट होनी जब चाहिए तो उसके लिए रिज़र्व होने भी चाहिए, इसलिए मेंटेन करना ज़रूरी है। इसलिए हमारे थर्ड रीज़न में बोला है कि अगर पहले दो रीज़न में रिक्वायरमेंट नहीं भी होती तो भी हमारे जो बैंक्स हैं उनको रिज़र्व रखना पड़ता है कंपलसरी, और वो जो पोर्शन है कि कितने परसेंटेज वो रखेंगे वो हमारे सेंट्रल बैंक डिसाइड करते हैं। नाउ अब हम बात करते हैं अगेन बैलेंस शीट की कि अब हमारे सेंट्रल बैंक की बैलेंस शीट कैसे है, क्योंकि अब इकोनॉमी के अंदर जो है बैंक्स भी आ गए और हम बैंक की भी बैलेंस शीट को देखते हैं। तो सेंट्रल बैंक से ही स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें एसेट साइड तो बिल्कुल सेम है सेंट्रल बैंक की, कोई भी चेंजेस नहीं आए अगर इंट्रोड्यूस करते हैं इकोनॉमी के अंदर बैंक्स को। लायबिलिटी की साइड बात करें तो यहाँ पर लायबिलिटी की साइड पहले करेंसी ऑलरेडी था जो लोग होल्ड करते थे अपने पास अपने घर में। अब यहाँ पर लायबिलिटी साइड करेंसी के साथ साथ रिजर्व्स भी ऐड ऑन है जो हमारे बैंक होल्ड करते हैं। ओके, क्योंकि यहाँ पर अब अगेन जो बैंक होल्ड करते हैं रिजर्व वो भी एक तरीके से लायबिलिटी है, क्योंकि जो कैश मनी फंड हमारे banks as a reserve hold करके रख रहे हैं वो भी जो है एक तरीके से लायबिलिटी है, क्योंकि अगेन उनकी करेंसी पर भी यही लिखा होगा, क्योंकि सेंट्रल बैंक जो है उन्हें प्रॉमिस करते हैं कि वो इतना अमाउंट उन्हें पे करेंगे। तो ये हमारी सेंट्रल बैंक की लायबिलिटी हो गई। अगर हम बात करें बैंक की लायबिलिटी की, तो बैंक की जो लायबिलिटी है वो है चेकेबल डिपॉजिट। जो भी हम अपने बैंक अकाउंट में पैसे डिपॉजिट कर कर आते हैं वो बैंक की लायबिलिटी होती है, क्योंकि बैंक को वो पे बैक करनी है वापस हमें। हम हमेशा बैंक को नहीं दे देते हैं अपने पैसे, हम उससे कभी भी निकाल सकते हैं और यहाँ पर हम सारे भी निकाल सकते हैं। और बैंक को हमें वो जो अमाउंट हमने बैंक को दिया है वो उन्हें पे बैक करना होता है हमें। तो इस तरीके से हमारी जो चेकेबल डिपॉजिट है वो बैंक की लायबिलिटी है। अब अगर हम बात करें एसेट साइड, तो एसेट साइड अगेन हमारे रिजर्व्स है जो हमें मेंटेन करके रखने पड़ते हैं, हमारे बॉन्ड्स जो हम परचेज करते हैं, और यहाँ पर हमारे लोन्स भी हमारी एसेट साइड है, क्योंकि अगेन जो हम लोन प्रोवाइड कर रहे हैं लोगों को वो हमेशा पैसे नहीं दे रहे हैं, वो लोग हमें हमारे बैंक को वापस से पैसे देंगे। जो भी बैंक जिसको भी पैसे देता है, लोन देता है, वो वापस से लोग बैंक को देंगे, तो अगेन वो हमारी एसेट साइड है। तो ये हो गई इन दोनों की बैलेंस शीट। नाउ अब यहाँ पर हमारी पार्ट टू में हमने ऑलरेडी इंट्रोडक्शन देख लिया कि बैंक जो है वो किस तरीके से वर्क करता है, उसकी बैलेंस शीट कैसे होती है। अब हम बात करेंगे कि इकोनॉमी के अंदर अगर बैंक आ जाता है तो हमारी जो मनी डिमांड है वो क्या होगी और हमारी जो मनी सप्लाई है इकोनॉमी के अंदर वो क्या होगी, और सबसे इम्पॉर्टेंट कि हमारा आई कैसे निकलेगा और इक्विलिब्रियम कहाँ पर होगा, किस तरीके से होगा, उसे हम कैसे ड्राइव करेंगे। तो ये सारी चीज़ों को अब हम आगे देखते हैं।
अब अगर हम बात करें लोगों की, हमारी इकोनॉमी के अंदर जो लोग हैं, अगर वो दोनों चीज़ों को होल्ड करते हैं, वो करेंसी भी होल्ड कर रहे हैं, चेकेबल डिपॉजिट भी होल्ड कर रहे हैं, तो उस केस में हम इक्विलिब्रियम कैसे अचीव करते हैं? उस स्टेज पर जहाँ पर हमारी supply of central bank money और हमारी demand for central bank money equal होती है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें supply of central bank money, central bank money की जो सप्लाई है, अगेन वो तो सेंट्रल बैंक ही कंट्रोल करता है, तो यहाँ पर हमारी जो सेंट्रल बैंक की सप्लाई ऑफ मनी है हम उसको वैसे ही लेकर चलेंगे जैसे हमने पहले तो एम लिया था हमने पार्ट वन में, बट पार्ट टू में हम अपने बैंक्स को भी लेकर चल रहे हैं, तो उसमें हम लेकर चलते हैं कि हमारी जो supply of central bank money है वो हम ले लेते हैं एच, ये हमारी supply of central bank money है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें demand for central bank money, तो यहाँ पर हमने ऑलरेडी पीछे देखा था, अगर हम डायग्राम की बात करें तो यहाँ पर हम सिंपली देख सकते हैं कि हमारी सेंट्रल बैंक मनी की जो लायबिलिटी साइड है, रिजर्व्स एंड करेंसी, ये होती है हमारी डिमांड फॉर मनी। तो इसकी हम आगे बात करते हैं कि हम इसे किस तरीके से ड्राइव करते हैं, हम इसकी इक्वेशन को निकालते हैं कि किस तरीके से हम इसे कैलकुलेट करते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें demand for money by people, लोग जो डिमांड करते हैं मनी की, तो यहाँ पर पहले तो क्या कर रहे थे लोग, सिर्फ करेंसी की डिमांड कर रहे थे जिसको हम सी ओ या फिर सी कुछ भी बोल सकते हैं, और अब हमारे जो इंडिविजुअल्स हैं जो डिमांड कर रहे हैं मनी की, वो करेंसी के फॉर्म के अलावा चेकेबल डिपॉजिट की भी डिमांड कर रहे हैं जिसको हम डी से डिनोट करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें डिमांड फॉर रिजर्व, अगर हम बात करते हैं डिमांड फॉर रिजर्व, तो यहाँ पर हमारा डिमांड फॉर रिजर्व किस तरीके से कैलकुलेट होगा। अगेन अगर हम बात करें अपने चेकेबल डिपॉजिट्स की, जो भी लोग अपने बैंक के अंदर पैसे डालते हैं, जो भी बैंक रिसीव करता है फंड या फिर मनी को, उसका वो कुछ प्रपोर्शन क्या करता है, रिजर्व में रखता है। तो यहाँ पर वो जो प्रपोर्शन होता है उसको हम डिनोट करते हैं इससे। तो यहाँ पर हमारे चेकेबल डिपॉजिट का जो कुछ प्रपोर्शन है वो होता है हमारा डिमांड फॉर रिजर्व। इसको यहाँ पर हम लिख देते हैं। देन अगर हम बात करें demand for central bank money, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं demand for central bank money, तो उसको हम किस तरीके से मेजर करते हैं। अगेन जो लायबिलिटी साइड है वही सब। तो यहाँ पे लायबिलिटी साइड को क्यों शो करते हैं, करेंसी जो लोग डिमांड करते हैं, है ना, सेंट्रल बैंक की मनी की, और दूसरा जो बैंक डिमांड करते हैं रिजर्व्स की, तो वो होती है हमारी demand for central bank money. अब यहाँ पर इन्हीं तीन चीज़ों को डिस्कस कर कर हम अपनी इक्वेशंस की बात करेंगे। अगर हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट वन, हमारी मनी की जो डिमांड करते हैं लोग, मनी की जो डिमांड करते हैं लोग किस चीज़ की, करेंसी जो वो अपने पास होल्ड करना चाहते हैं, और चेकेबल डिपॉजिट जो अपने वो बैंक अकाउंट में होल्ड करना चाहते हैं।
अगेन ये जो चीज़ है, ये जो डिमांड फॉर मनी है जो लोग करते हैं, वो डिपेंड करती है उनके दो डिसीज़न पे, दो डिसीज़न पे। तो पहला कौन सा डिसीज़न है कि पहली बात अब कि वो कितना होल्ड करना चाहते हैं। दूसरा उनका डिसीज़न होता है कि वो जो होल्ड कर रहे हैं उसमें से कितना वो होल्ड कर रहे हैं करेंसी में और कितना वो होल्ड कर रहे हैं चेकेबल डिपॉजिट में। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं मनी डिमांड बाय पीपल, लोग कितनी मनी डिमांड करते हैं, तो वो डिपेंड करता है पहला कि लोग कितना होल्ड करना चाहते हैं मनी को अपने पास, मतलब कि वो अपने पास कितना मनी को रखना चाहते हैं और कितना वो अपनी मनी को इन्वेस्ट करना चाहते हैं अदर एसेट्स में, जैसे कि बॉन्ड्स में, जैसे हमने चैप्टर की स्टार्टिंग में बात करी थी। तो वो जितना होल्ड करना चाहेंगे ऑब्वियसली उतनी ही डिमांड करेंगे, जैसे हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था। तो ये हमारा फर्स्ट फैक्टर है। दूसरा क्या है कि हमारी जो भी मनी को अब हम होल्ड कर रहे हैं वो हम करेंसी में कितना रखेंगे, अपने पास अपने घर में कितना रखें और अपने बैंक अकाउंट में कितना डिपॉजिट कराएं, तो वो होता है हमारी चेकेबल डिपॉजिट में। तो यहाँ पर इस इक्वेशन में ये भी चीज़ मैटर करती है कि कितनी करेंसी होगी और कितने चेकेबल डिपॉजिट होगी। इससे पहले तो हमारी सिर्फ करेंसी थी तो वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं था। यहाँ पर अब हमारी बात आती है कि कितना हम करेंसी रखेंगे और कितने हम चेकेबल डिपॉजिट रखेंगे, जो भी हम होल्ड कर रहे हैं, कितना हम अपने घर में रखेंगे पैसे, कितने हम अपने बैंक अकाउंट में रखेंगे। और जो ये हमारा डिसीजन है कि कितनी करेंसी रखें, कितने हम चेकेबल डिपॉजिट रखें, ये डिपेंड करता है अगेन, जैसे अगर हम बात करते हैं करेंसी की, तो करेंसी जो हम अपने घर में रख रहे हैं बेसिकली वो किस पर्पज़ के लिए रख रहे हैं। पहला कि हम जो है छोटे मोटे खर्चे कर सकें डे टू डे लाइफ में, जो हमें डेली खर्चे होते हैं कि भाई डेली सब्जी लानी पड़े या फिर और भी जो घर के छोटे मोटे खर्चे होते हैं उसके लिए हम अपने पास करेंसी रखते हैं, घर में पैसे रखते हैं। दूसरा दूसरा कौन सा पर्पस होता है कि हमारी करेंसी जो हम घर पे रख रहे हैं उसको हम इलीगल ट्रांजैक्शंस के लिए भी यूज़ करते हैं। मतलब कि घर में जो हम अपनी ब्लैक मनी रखते हैं तो उससे हम क्या करते हैं, बैंक बैंक में तो डिपॉजिट नहीं कर सकते, तो उससे हम क्या करते हैं, इलीगल ट्रांजैक्शंस कर सकते हैं। अब अगर हम बात करें अपने चेकेबल डिपॉजिट्स की, तो चेकेबल डिपॉजिट जो हम बैंक के अंदर रखते हैं वो बेसिकली क्यों रखते हैं, लार्ज ट्रांजैक्शंस के लिए। जैसे कि अगर हमें अपने घर में बच्चों की फ़ीस पे करनी है कॉलेज की, तो अगेन उसकी जो ट्रांजैक्शन है वो हम कर सकते हैं। यहाँ पर जो हमारी स्कूल की फ़ीस जाती है वो हम थ्रू बैंक कर सकते हैं पेमेंट। तो जो हमारी लार्ज ट्रांजैक्शंस होती हैं, जो बड़े-बड़े खर्चे होते हैं, उनको हम चेकेबल डिपॉजिट में इसलिए डिपॉजिट कराते हैं ताकि हम थ्रू बैंक जो है अपने ट्रांजैक्शंस को कर सकें, अपने खर्चों को कर सकें, पेमेंट को कर सकें। दूसरी चीज़ क्या मैटर करती है कि हमारी जो चेकेबल डिपॉजिट होते हैं वो ज़्यादा सेफ़ होते हैं रेदर देन कि हम अपने घर में पैसे रखें। अब अगर हमारे पास बहुत सारे पैसे हैं तो अगर हम उसे घर पे रखते हैं तो वो इतने सेफ़ नहीं होते एज़ कंपेयर टू कि हम अपने बैंक में उन्हें होल्ड करें। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि देखो इनके बीच में कितना कितना डिफरेंस है। अगर हमें स्मॉल ट्रांजैक्शन करनी है तो उस हिसाब से हम करेंसी रखते हैं, लार्ज ट्रांजैक्शन करनी है तो उस हिसाब से हम होल्डिंग करते हैं बैंक में, और अगर हमें इलीगल ट्रांजैक्शन करनी है तो अपने पास करेंसी रखते हैं। ज़्यादा सेफ पर्पज़ के लिए करना होता है तो बैंक में डिपॉजिट कराते हैं। तो हमें डिसाइड करना पड़ता है कि कितना हम होल्ड कर रहे हैं एज अ करेंसी, कितना कर रहे हैं चेकेबल डिपॉजिट, और इन दोनों फैक्टर से जो ये हमारी इक्वेशन आती है वो रिप्रेजेंट करती है कि लोग कितनी मनी डिमांड करते हैं। अब अगर हम इसकी इक्वेशन की बात करें कि हमारी करेंसी कैसे निकलती है और हमारे डिपॉजिट कैसे निकलते हैं, तो उसे एक बार हम आगे एक्सप्लेन करते हैं, देन वापस से हम अपने सेकंड पॉइंट पर आते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं करेंसी की, तो अगर हम पहले बात करें जब इकोनॉमी के अंदर बैंक नहीं थे, अगर हम बिफोर सिचुएशन की बात करें, बिफोर सिचुएशन कौन सी है, जब हम बैंक्स को कंसीडर ही नहीं कर रहे थे। बैंक्स को कंसीडर नहीं कर रहे थे मतलब कि हम कोई चेकेबल डिपॉजिट या बैंक में होल्ड नहीं करते थे मनी को, तो उस केस में हमारी जो मनी थी वो सिर्फ करेंसी ही थी, ओनली करेंसी की बात करते थे हम वहाँ पर। उस केस में हमारी जो एमडी था, जो demand for money था, उसकी इक्वेशन हमने निकाली थी कि हमारी करेंसी किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, और हमने उसकी ये इक्वेशन निकाली थी, है ना। अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, यहाँ पर अब हमारी इकोनॉमी के अंदर जो है मनी वो करेंसी भी है और वो हमारी चेकेबल डिपॉजिट भी है। यहाँ पर अब हमारी इकोनॉमी के अंदर मनी भी है। आफ्टर सिचुएशन में अगर हम बात करें तो अब हमारी इकोनॉमी के अंदर बैंक्स हैं, तो अब उस केस में अब हम करेंसी भी रख सकते हैं और हम अपनी चेकेबल डिपॉजिट भी रख सकते हैं, बैंक में भी होल्ड कर सकते हैं मनी। अब इस केस में क्या हुआ, अब यहाँ पर अगर हम एमडी की बात करते हैं तो एमडी हमने अभी पीछे बात करी कि अब यहाँ पर हमारी करेंसी प्लस चेकेबल डिपॉजिट की बात हो रही है, तो हम इसे कैसे निकालेंगे। तो अगर हम बात करते हैं करेंसी और चेकेबल डिपॉजिट की, तो हमने बात करी पीछे कि ये किस पर डिपेंड करती है, ये पूरी इक्वेशन किस पर डिपेंड करती है। पहला कि हम होल्ड कितना करना चाहते हैं, दूसरा डिपेंड करता है कि उस होल्ड में से कितना हम करेंसी रखना चाहते हैं और कितने चेकेबल डिपॉजिट रखना चाहते हैं। तो हमने जो होल्ड करा है वो तो डिपेंड करता है इस पूरी इक्वेशन पे, है ना, ये ऑलरेडी हमने पहले निकाली हुई है। अब उसमें से कितना हम इसमें डालना चाहते हैं और कितना हम इसमें डालना चाहते हैं वो कुछ प्रपोर्शन होगा। तो यहाँ पर जो हम अपनी करेंसी में डालना चाहते हैं वो प्रपोर्शन है हमारा सी, और यहाँ पर जो हम डालना चाहते हैं चेकेबल डिपॉजिट में वो हम ले लेते हैं वन माइनस सी। तो यहाँ पर जो हम होल्ड करना चाहते हैं वो तो हमारा एमडी शो करता है, और उसमें से हम कितना प्रपोर्शन रखना चाहते हैं करेंसी में तो उसका हम प्रपोर्शन ले लेंगे स्मॉल सी। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं, जैसे मैं एक्सप्लेन करती हूँ, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं करेंसी की, करेंसी की ओके, तो हमने जितना होल्ड करा है उसका कुछ प्रपोर्शन हम करेंसी में रखना चाहते हैं, और वो कुछ प्रपोर्शन हमने क्या लिया है, स्मॉल सी। हम अपनी होल्डिंग का कुछ प्रपोर्शन करेंसी रखना चाहते हैं और हम अपनी होल्डिंग का कुछ प्रपोर्शन चेकेबल डिपॉजिट रखना चाहते हैं, जिसको हमने रिप्रेजेंट करा है इससे वन माइनस सी से।
ये हमारी होल्डिंग थी एमडी। तो यहाँ पर अब अगर हम बात करें अपनी टोटल डिमांड फॉर मनी की बाय पब्लिक, यहाँ पर अगर हम बात करें total demand for money by public, तो वो था हमारा ये इक्वेशन। इसमें हम अपनी वैल्यूज़ को पुट कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर हम अब इस चीज़ को समझते हैं। तो यहाँ पर हमने ये इक्वेशन बनाई एमडी की, है ना, और यहाँ पर हमने इन दोनों की वैल्यूज़ भी निकाली। यहाँ पर हमने इन दोनों की वैल्यूज़ भी निकाली कि होल्डिंग का कुछ प्रपोर्शन हम करेंसी में रखेंगे और होल्डिंग का कुछ प्रपोर्शन हम अपनी चेकेबल डिपॉजिट में रखेंगे। तो यहाँ पर हमने इन इक्वेशन को जब यहाँ पर डाला तो हम क्या देख रहे हैं कि जब हम इसको कॉमन लेते हैं, हमारी होल्डिंग को कॉमन लेते हैं, तो प्रपोर्शन हमारा जो है कैंसिल आउट हो जाता है। यहाँ पर मल्टीप्लाइड बाय वन आएगा तो यहाँ पर हमारी सेम ही वैल्यू आ जाएगी। ये क्या शो कर रही है कि हमारी टोटल होल्डिंग तो सेम ही है ना, टोटल होल्डिंग हमारी सेम है, हमारा प्रपोर्शन डिफर कर रहा है कि हम कितना घर पर रख रहे हैं और कितना बैंक अकाउंट में रख रहे हैं, बट टोटल होल्डिंग हमारी सेम ही रहेगी। हमारी जो मनी डिमांड है जो पहले थी वो अभी भी है, बट ये क्या है कि हमारा प्रपोर्शन डिवाइड हो गया। यहाँ पर जब हम बात कर रहे थे बिफोर सिचुएशन की, तो बिफोर सिचुएशन में भी हमारी जो लोगों की डिमांड थी वो यही थी, है ना। अब आफ्टर क्या हुआ कि आफ्टर हमारा जो आ, क्या है बैंक भी अलाउ कर दिया, तो होल्डिंग तो लोग उतना ही करना चाहेंगे जितना वो करना चाहते हैं, जितना वो अपने पास रखना चाहते हैं और जितना वो अपना इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो तो सेम ही रहेगा। बट अब यहाँ पर बात आती है कि कितना अपने पास रखेंगे और कितना बैंक अकाउंट में रखेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर ये इक्वेशन ड्राइव करी है, जिसके लिए हमने यहाँ पर प्रपोर्शन दिखाए हैं कि हम अपनी होल्डिंग का इतना प्रपोर्शन अपनी करेंसी में रखेंगे, इतना चेकेबल डिपॉजिट में रखेंगे, बट हमारी जो होल्डिंग है वो तो हमारी एज इट इज़ ही रहेगी। नाउ अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड पॉइंट की। तो हमारा सेकंड पॉइंट है डिमांड फॉर रिजर्व्स। तो हमारी डिमांड फॉर रिजर्व्स की अगर हम बात करें, जो बैंक्स को मेंटेन करना पड़ता है वो डिपेंड करता है प्रपोर्शन पर जो हमारा आरबीआई हमें देता है, हमारा सेंट्रल बैंक हमें बताता है, और वो प्रपोर्शन हमारा हम उसे ऐसे डिनोट करते हैं। अब यहाँ पर हमारे जो चेकेबल डिपॉजिट होते हैं, ये जो चेकेबल डिपॉजिट्स थे हमारे, जो हमारे बैंक्स फंड रिसीव करते हैं, मनी रिसीव करते हैं, उसका ये प्रपोर्शन हमें एज अ रिजर्व मेंटेन करना पड़ता है, जिसको हम बोलते हैं डिमांड फॉर रिजर्व। तो इसकी भी हम इक्वेशन निकाल लेते हैं आगे। तो ये हो गया हमारा डिमांड फॉर रिजर्व। अब अगर हम बात करें अपनी लास्ट इक्वेशन की, तो वो बात करती है हमारी demand for central bank money. यहाँ पर अगर हम बात करते हैं demand for central bank money, तो वो होती है हमारी करेंसी प्लस रिजर्व, जो उनकी लायबिलिटी साइड होती है, जो उन्हें पे करनी है। तो यहाँ पर अगेन हमने करेंसी ऑलरेडी निकाल लिया, हमने रिजर्व ऑलरेडी निकाल लिया। तो यहाँ पर हमारी जो करेंसी की डिमांड है, यहाँ पर जो हमारी करेंसी की डिमांड है प्लस हमारी जो रिजर्व की डिमांड है, उसको हम ऐड ऑन करके इस इक्वेशन को जो है ड्राइव कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी करेंसी की डिमांड है वो क्या है कि हम होल्डिंग का जो प्रपोर्शन रख रहे हैं, तो वो हमारा स्मॉल सी था प्रपोर्शन और हमारी होल्डिंग थी एमडी की, मनी की जो हम डिमांड कर रहे थे। यहाँ पर अगर हम बात करें रिजर्व की तो वो तो अभी हमने कैलकुलेट करा पीछे। तो हमारी जो demand for central bank money है वो क्या हो जाएगी, अब हम यहाँ पर कॉमन ले लेते हैं एमडी को, तो ये हो गया हमारा सेंट्रल बैंक मनी। तो यहाँ पर अब हमारी दो इक्वेशन हो गई इक्विलिब्रियम के लिए, हमारी यहाँ पर सप्लाई हो गई सेंट्रल बैंक मनी की और यहाँ पर हमारी डिमांड हो गई सेंट्रल बैंक मनी की। तो अब हम इससे इक्विलिब्रियम को ड्राइव कर सकते हैं। अच्छा, अगर हम अपने रिजर्व्स की थोड़ी और बात करें तो लेट्स अज्यूम कि हमारे जो सेंट्रल बैंक है वो बोलते हैं कि तुम्हें रिजर्व रेशियो मेंटेन करना है टेन परसेंट का। दैट मीन्स कि जो भी तुम मनी फंड रिसीव कर रहे हो लोगों से, उसका टेन परसेंट तुम्हें एज अ रिजर्व रखना पड़ेगा अपने बैंक के अंदर। तो इस केस में हमारा जो थीटा है वो क्या हो जाएगा, उसको हम ऐसे लिख सकते हैं, टेन परसेंट को हम लिख सकते हैं टेन डिवाइडेड बाय हंड्रेड। तो यहाँ पर हमारी जो थीटा की वैल्यू है वो क्या हो जाएगी, ten divided by hundred, that means कि हमारा यहाँ पर आ जाएगा पॉइंट वन। ये पॉइंट वन शो करता है कि हमारे जितने भी चेकेबल डिपॉजिट है उसका पॉइंट वन हमें एज अ रिजर्व मेंटेन करके रखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर हम इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, थीटा को मल्टीप्लाई कर रहे हैं चेकेबल डिपॉजिट से, तो जो भी हमारे चेकेबल डिपॉजिट है उसका पॉइंट वन पोर्शन हमें रखना पड़ेगा एज अ रिजर्व। तो अगर हमारी इकोनॉमी के अंदर जो लोग हैं, जो इंडिविजुअल्स हैं, अगर वो दोनों चीज़ को होल्ड करते हैं, करेंसी को भी होल्ड करते हैं और चेकेबल डिपॉजिट को भी होल्ड करते हैं, मतलब मनी को अपने घर के अंदर भी रखते हैं और बैंक अकाउंट के अंदर भी होल्ड करते हैं, तो उस केस में हमारी जो इक्विलिब्रियम कंडीशन है वो क्या होगी कि हमारी supply for central bank money equal होनी चाहिए हमारी demand for central bank money के। तो यहाँ पर हमारी supply for central bank money हमने पीछे देखा जिसको हम एच एस लिखते हैं, और हमारी demand for central bank money को हम एच डी लिखते हैं। तो यहाँ पर हम इन दोनों की वैल्यूज़ को पुट कर देंगे, तो ये हो गई हमारी इक्विलिब्रियम कंडीशन। अब यहाँ पर अगर हम बात करें इस इक्वेशन की, तो इसमें जो स्मॉल सी है, जो प्रपोर्शन शो करता है कि एक इंडिविजुअल अपने पास करेंसी कितनी रखेगा, तो हमने जैसे इक्वेशन में मैंने लिखा था पीछे, जब मैंने यहाँ पर, अ, demand for central bank money को निकाला था, तो मैंने सबसे नीचे लिखा हुआ है कि जिसमें सी जो है वो ज़ीरो से वन के बीच में लाई करेगा, मतलब ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए और वन से कम होना चाहिए। तो इसकी हम, हम यहाँ पर बात करेंगे। यहाँ पर हमने लेकर चले हम कि जो हमारा सी है, यहाँ पर जो ये हमारा सी है वो ज़ीरो से बड़ा होना चाहिए और वो वन से छोटा होना चाहिए। व्हाट इफ़ कि ऐसा नहीं होता है तो क्या होगा? तो यहाँ पर लेट सपोज केस वन में हम लेकर चलते हैं कि हमारा जो सी है वो वन है। ओके, सी है वन है का क्या मतलब हुआ कि यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं कि हमारा जो सी है वो वन है, स्मॉल सी जो है वो वन है, दैट मीन्स कि अब हमारे जो लोग हैं जो मनी को होल्ड कर रहे हैं वो चाहते हैं कि वो कम्प्लीटली सिर्फ करेंसी को ही होल्ड करें। अब ऐसा क्यों है? अगर हमारा स्मॉल सी वन है तो हमारी होल्डिंग सिर्फ करेंसी की ही क्यों है, हम बैंक में क्यों नहीं डिपॉजिट करा रहे? क्योंकि हमारा जो बैंक का डिपॉजिट कराने का प्रपोर्शन है वो हमारा वन माइनस स्मॉल सी है। तो यहाँ पर अगर हमारा स्मॉल सी ही वन है तो हमारी ये पूरी वैल्यू जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। दैट मीन्स कि हम कुछ भी बैंक में होल्ड नहीं कर रहे। इस सिचुएशन में अगर हम इस वैल्यू को अपनी इक्विलिब्रियम कंडीशन के अंदर पुट करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हम देख लेते हैं, ये हमारा स्मॉल सी वन हो जाएगा प्लस यहाँ पे हमारा ये थीटा आ गया और यहाँ पर वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा। दैट मीन्स कि ये हमारी पूरी जो वैल्यू है वो ज़ीरो हो जाएगी, ये पूरी वैल्यू मेरी ज़ीरो हो जाएगी। तो इसको मैं डायरेक्टली यहाँ पर ज़ीरो लिख लिखती ही नहीं हूँ कुछ, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो प्लस वन वन ही होता है। तो यहाँ पर हमारी जो इक्वेशन है वो क्या बन जाएगी कि जो भी हमारा बड़ा ब्रैकेट के अंदर की वैल्यू है वो तो वन हो गई और हमारा जो demand for central bank money है वो कितना हो जाएगा, एम डी। अब अगर हम इस इक्वेशन को कंपेयर करें हमारे पार्ट वन की इक्वेशन से, तो हमारी पार्ट वन की जो इक्वेशन थी वो क्या थी, हमारा M S is equal to M D, है ना। तो हमारा जो एम एस है वो क्या होता था, M is equal to M D, और एम डी की वैल्यू तो सेम ही है, dollar Y function of interest rate और नीचे माइनस। तो यहाँ पर अगर हम इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करते हैं तो हम क्या देख रहे हैं कि हमारी demand for central bank money exactly equal है demand for money by people, जब सिर्फ करेंसी होती थी इकोनॉमी के अंदर। तो यहाँ पर और हमारा जो ये है एच है और जो हमारा एम है वो सेम ही बात है कि इकोनॉमी के अंदर जो मनी सप्लाई कर रहे हैं सेंट्रल बैंक, क्योंकि सेंट्रल बैंक ही जो है कंट्रोल करता है कि इकोनॉमी के अंदर कितनी मनी सप्लाई होगी। तो इस केस में बिल्कुल सेम ही बात है, क्योंकि अगेन हमारी दोनों इक्वेशन सेम चीज़ को रिप्रेजेंट कर रही है कि इकोनॉमी के अंदर सिर्फ हम करेंसी को ही होल्ड कर रहे हैं। तो हमारे पार्ट वन में हमने यही पढ़ा था और हम यहाँ पर भी अगर स्मॉल सी को वन लेते हैं तो हमें सेम रिजल्ट ही देखने को मिलता है। देन अगर हम बात करें अपनी सेकेंड सिचुएशन की, तो सेकेंड सिचुएशन में हम लेकर चलते हैं कि हमारा जो इस बार स्मॉल सी है वो ज़ीरो है। दैट मीन्स कि अब जो लोग होल्ड करना चाहते हैं मनी को वो in the form of currency hold ही नहीं करना चाहते, अब वो in the form of chequeable deposit hold करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर अगर हमारा सी ज़ीरो है तो वन माइनस स्मॉल सी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो यहाँ पर अब जो सारे लोग मनी को होल्ड कर रहे हैं वो इन द फॉर्म ऑफ कैसे कर रहे हैं, चेकेबल डिपॉजिट, अपने बैंक के अंदर ही होल्ड कर रहे हैं। तो इस केस में ओनली चेकेबल डिपॉजिट में हम होल्ड कर रहे हैं अपनी मनी को। तो अगर हम इन वैल्यूज़ को अपनी इक्विलिब्रियम इक्वेशन में डालें तो इस तरीके से कुछ हमारी वैल्यूज़ आ जाएंगी। हम यहाँ पर देख सकते हैं अगर इक्वेशन के अंदर हम स्मॉल सी को ज़ीरो डालते हैं तो यहाँ पे ये ज़ीरो हो जाएगा, plus theta one minus again zero, तो हमारी जो कंप्लीट ब्रैकेट की वैल्यू है वो थीटा हो जाएगी और वो मल्टीप्लाई हो जाएगी हमारी एम डी से, जो कि हमारी होल्डिंग को शो करता है। अब अगर हम बात करें इस इक्वेशन की तो ये इक्वेशन क्या शो करती है, यहाँ पर अगर हमें याद होगा, अगर हम यहाँ पे बात करें राइट हैंड साइड की तो राइट हैंड साइड हमारा शो करता है एच डी को, हमारी demand for central bank money, जो कि होती है हमारी करेंसी की डिमांड प्लस हमारी रिजर्व की डिमांड। अब यहाँ पर हमारी जो करेंसी है वो तो कोई होल्ड ही नहीं कर रहा, तो वो ज़ीरो है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम इस इक्वेशन को, अगर हम इसके ब्रैकेट्स को ओपन करते हैं, यहाँ पर अगर हम इस इक्वेशन के ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो हमारी जो इक्वेशन है वो कुछ इस तरीके से आती थी। ये पोर्शन था हमारा कंप्लीट करेंसी की डिमांड का। तो हमारी करेंसी की जो डिमांड है वो ज़ीरो है क्योंकि हमारा स्मॉल सी जो है वो ज़ीरो है, तो ये कंप्लीट वैल्यू जो है वो ज़ीरो आ गई। इसलिए मैंने यहाँ पर ऐसे मेंशन करा है कि हमारी जो है करेंसी की जो डिमांड है उसकी पूरी वैल्यू ज़ीरो है। उसके बाद अगर हम दूसरी साइड बात करें तो हमारी बात होती है रिजर्व की डिमांड की। तो रिजर्व की जो डिमांड है वो कम्प्लीटली होल्डिंग की डिमांड हो रही है, क्योंकि एमडी हमारा होल्डिंग शो करता है। कैसे? क्योंकि यहाँ पर जो हमारी होल्डिंग है, अब हमारी जो होल्डिंग होती है, जो हमारा एमडी होता है, उसका हम कुछ प्रपोर्शन एज अ करेंसी रखते हैं और कुछ प्रपोर्शन हम एज अ चेकेबल डिपॉजिट रखते हैं। तो यहाँ पर हमारा ये तो ज़ीरो था क्योंकि हमारा स्मॉल सी ज़ीरो था, इसका प्रपोर्शन तो था ही नहीं कुछ, तो मतलब मैं पूरी की पूरी holding as a chequeable deposit रख रही थी, क्योंकि हमारा वन माइनस सी भी अगर हम करें तो one minus zero is completely one, तो मतलब मैं अपनी सारी holding as a chequeable deposit रख रही हूँ, बैंक में रख रही हूँ, जो कि मैंने एक्सप्लेन करा। तो यहाँ पर हमारी जो ये वैल्यू है ये वन हो जाएगी पूरी और हमारा ये एम डी ही आ जाएगा। मतलब कि मेरी होल्डिंग का, जितनी भी मैं होल्डिंग कर रही हूँ, जितनी भी हमारी इकोनॉमी के अंदर लोग होल्डिंग कर रहे हैं, उसका जो रिजर्व प्रपोर्शन है वो हमारा शो कर रहा है demand for central bank money. क्योंकि हमारी demand for central bank money क्या शो करती है कि मेरी करेंसी की क्या डिमांड है और मेरी रिजर्व की क्या डिमांड है। तो मेरी करेंसी की डिमांड जो है वो ज़ीरो हो गई और मेरी रिजर्व की क्या डिमांड है, मेरी कंप्लीट होल्डिंग का जो प्रपोर्शन मैं एज अ रिजर्व रख रही हूँ, क्योंकि मेरी कंप्लीट होल्डिंग इस बार क्या है, चेकेबल डिपॉजिट्स।
तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं स्मॉल सी की, तो स्मॉल सी जो है वो ना तो कम्प्लीटली वन होता है ना ही वो कम्प्लीटली ज़ीरो होता है, क्योंकि इकोनॉमी के अंदर सारे ही लोग in the form of currency hold नहीं करते और ना ही in the form of chequeable deposit करते हैं। उसका कुछ ना कुछ रेशियो होता है कि भाई इतना अपने पास रख रहे हैं, इतना बैंक के पास रख रहे हैं। कम्प्लीटली ना तो अपने पास रखते हैं सारी कैश को और ना ही कम्प्लीटली बैंक के पास होल्ड करते हैं। तो हमारा जो स्मॉल सी है वो ज़ीरो से वन के बीच में ही लाई करता है, ना वो कम्प्लीटली ज़ीरो होता है ना वो कम्प्लीटली वन होता है। अब अगर हम बात करें अपने डायग्राम की, इक्विलिब्रियम सिचुएशन अगर हम अपनी ग्राफिकली देखें तो वो एज इट इज़ सेम ही रहेगी, सेम ही हमारा ग्राफ रहेगा, बस हमारी इक्वेशन जो है अब वो चेंज हो गई है। यहाँ पर हमारी इक्वेशन जो है अब वो चेंज हो गई है बैंक के आने से इकोनॉमी के अंदर, वरना डायग्राम में कोई भी चेंजेस नहीं आएंगे। यहाँ पर ये ग्राफ है, एक सेकेंड, तो यहाँ पर ये हमने ग्राफ बना दिया। यहाँ पर जो ये वर्टिकल स्ट्रेट लाइन है अगेन ये हमारी सप्लाई फॉर मनी को ही शो करती है, बट यहाँ पर ये हमारी सप्लाई फॉर सेंट्रल बैंक की मनी को शो करेगा। फिर उसके बाद यहाँ पर ये हमारा जो डाउनवर्ड कर्व है ये हमारा demand for central bank money हो गया। जहाँ पर ये दोनों आपस में मेट कर रहे हैं वो हमारी इक्विलिब्रियम पॉइंट हो गया और वहीं पर हमारा INTEREST RATE होगा। तो मैं इसे लेबल कर देती हूँ। तो यहाँ पर हमारी बस लेबलिंग चेंज हो गई है, वरना डायग्राम में कोई भी चेंजेस नहीं आए और वो एज इट इज़ हमारा सेम है जैसे पहले हमारे पार्ट वन में था। अब अगर हम बात करें कि हमारी demand for central bank money और हमारी supply for central bank money में किस तरीके से चेंजेस आएंगे, तो यहाँ पर हमारी बुक में बताया हुआ है कि अगर INTEREST RATE इंक्रीज़ हो जाता है तो उस केस में क्या होगा, हमारी demand for central bank money जिसको हम एच डी से डिनोट करते हैं वो हमारी कम हो जाएगी। तो इसके रीज़न को समझते हैं। तो क्या होएगा, अगर हमारा INTEREST RATE इंक्रीज़ हो जाता है तो उस केस में क्या होता था, वही सेम थ्योरी है, अगर मेरा INTEREST RATE इंक्रीज़ हो जाएगा तो मैं क्या करूँगी, मैं एज अ, अ, जनता मैं क्या सोचती हूँ कि मेरे पास दो ऑप्शन है, मैं अपनी मनी को या तो अपने पास होल्ड करूँ या फिर इन्वेस्ट कर दूँ बॉन्ड्स में। अगर INTEREST RATE बढ़ जाता है तो मेरे लिए बॉन्ड्स फेवरेबल है, मुझे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा, तो मैं क्या चाहूँगी कि अब मैं ज़्यादा इन्वेस्ट करूँ और होल्ड कम करूँ। तो जब INTEREST RATE इंक्रीज़ हो जाता है तो हमने पार्ट वन में भी पढ़ा था कि हम अपनी होल्डिंग को क्या कर देते हैं, कम कर देते हैं। अब इस केस में क्या हो रहा है, पार्ट टू में हम देख रहे हैं कि हम होल्डिंग दो तरीके की करते हैं, एक अपने पास करते हैं, एक बैंक में करते हैं। तो यहाँ पर अगर हम होल्डिंग को कम कर रहे हैं तो हमारी दोनों ही होल्डिंग जो है कम होगी, हमारी करेंसी की भी होल्डिंग कम हो जाएगी, यहाँ पर अगर हमारी करेंसी की भी होल्डिंग कम हो जाएगी प्लस हमारी चेकेबल डिपॉजिट की भी होल्डिंग कम हो जाएगी।
तो अगर हमारी करेंसी की होल्डिंग कम हो गई तो हम ये भी बोल सकते हैं कि हमारी करेंसी की डिमांड कम हो गई। सेम एज कि मेरे चेकेबल डिपॉजिट की भी जो डिमांड है वो कम हो गई। और अगर मेरी चेकेबल डिपॉजिट की डिमांड कम हो गई दैट मीन्स कि मेरे रिजर्व की भी डिमांड कम हो गई, क्योंकि मेरा जो आरडी है वो क्या होता है, थीटा चेकेबल डिपॉजिट की डिमांड। और यहाँ पर अगर मेरा ये कम हो गया तो मेरी जो ये वैल्यू है वो भी कम हो जाएगी। तो यहाँ पर ओवरऑल अगर मैं इम्पैक्ट देखूँ INTEREST RATE का, तो यहाँ पर मेरा जो INTEREST RATE इंक्रीज़ हुआ है उससे क्या हुआ है कि मेरी करेंसी की जो डिमांड है वो कम हो गई और मेरे यहाँ पर जो रिजर्व की डिमांड है वो कम हो गई। और अगर मैं बात करूँ अपने demand for central bank money, तो वो बेसिकली क्या होता था, हमारा demand for central bank money क्या होता है, हमारी करेंसी की डिमांड प्लस हमारी रिजर्व की डिमांड। और मेरी अगर ये दोनों वैल्यूज़ कम हो जाती हैं INTEREST RATE से, तो मेरी ओवरऑल जो demand for central bank money है वो भी कम हो जाएगी। तो इसलिए हम बोलते हैं कि अगर INTEREST RATE इंक्रीज़ होता है तो हमारी सेंट्रल बैंक की जो डिमांड फॉर मनी है वो भी कम हो जाती है। फिर अगर हम बात करें हमारी नॉमिनल इनकम और सप्लाई में अगर चेंजेस आए तो क्या होगा, तो वो सेम इफेक्ट है जैसा पहले है। जैसे कि अगर सप्लाई, अ, इंक्रीज़ हो जाती है, सेंट्रल बैंक अपनी सप्लाई को इंक्रीज़ कर देते हैं, तो उस टाइम पर क्या होता है, हमारी जो वर्टिकल लाइन है वो राइटवर्ड शिफ्ट हो जाएगी और हमारा INTEREST RATE कम हो जाता है, सेम उसका उल्टा। और अगर हम बात करें नॉमिनल इनकम की, तो हमारी अगर नॉमिनल इनकम यहाँ पर अगर हमारी नॉमिनल इनकम इंक्रीज़ हो जाती है दैट मीन्स कि हमारा जो एमडी है वो इंक्रीज़ हो जाएगा, होल्डिंग इंक्रीज़ हो जाएगी। अगेन होल्डिंग इंक्रीज़ हो गई तो मतलब हमारी करेंसी की भी होल्डिंग इंक्रीज़ होगी। जैसे यहाँ पर अगर हमारी होल्डिंग कम होती है तो करेंसी और चेकेबल डिपॉजिट की भी होल्डिंग कम होती है। तो अगर हमारा एमडी इंक्रीज़ होता है, होल्डिंग क्या होता है, होल्डिंग हमारा होता है एमडी, एमडी हमारी होल्डिंग को शो करता है। अगर हमारी होल्डिंग इंक्रीज़ होती है तो हमारी करेंसी और चेकेबल डिपॉजिट की भी होल्डिंग इंक्रीज़ होती है। सेम अगर इनकी होल्डिंग इंक्रीज़ होगी तो एट द एंड हमारी जो करेंसी की डिमांड है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी और हमारी रिजर्व की भी डिमांड इंक्रीज़ हो जाएगी और हमारा जो overall demand for central bank money है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगा। तो इसका तो सेम ही रिजल्ट है। हमारी, अ, अगर नॉमिनल इनकम में चेंजेस आता है और हमारी सप्लाई में, अ, चेंजेस आते हैं तो उसका जो फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था रिजल्ट कि उससे किस तरीके से हमारे कर्व शिफ्ट होते हैं वो एज इट इज़ सेम है। तो यहाँ पर हमारा जो पार्ट टू है कि हम किस तरीके से ड्राइव कर सकते हैं अपने INTEREST RATE को, वो ओवर होता है। अब इस चैप्टर में हमारा 4.4 जो है टॉपिक बचा हुआ है, मैं उसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। आई होप कि आज की वीडियो में आपको सब कुछ अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेशन में अपना डाउट कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं हम अब अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।